Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज जो मैं आपके लिए कॉम्बिनेशन लेके आई हूँ उसे आप कभी नहीं भूल सकते हैं दोस्तों, क्योंकि वेस्टर्न इंडिया में तो बहुत ज़्यादा खाया जाता है, बहुत ज़्यादा पसंद भी किया जाता है और ऐसा कॉम्बिनेशन आपने कहीं नहीं देखा होगा दोस्तों, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन कुछ ऐसे होते हैं दोस्तों जिन्हें खाकर मज़ा आ जाता है। ये आप देख रहे होंगे ये बिल्कुल भी सिंपल पूड़ी नहीं है दोस्तों, इसे आप सिंपल पूड़ी ना समझें। ये एक मसाले वाली पूड़ी है जो एकदम चटकारेदार बनेगी दोस्तों। और उसके बाद इसमें हम बनाएंगे ठंडा ठंडा aam ka Ras, आमरस। ये भी सभी को बहुत पसंद आता है और स्पेशली ये गर्मियों के मौसम में हर बार हमारे यहाँ पे बनाया जाता है दोस्तों। तो जब ये मैंने पहली बार खाया था ये कॉम्बिनेशन तो मुझे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता था। तो आज मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए भी बनाया जाए ताकि आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। उससे पहले मेरा ये निवेदन है आपसे कि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यहाँ मैंने दो आम ले लिए हैं। आम थोड़े पके हुए ही लेने हैं दोस्तों, जिससे कि टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और थोड़ा सा मीठा भी कम हमें डालना पड़ेगा, नेचुरल टेस्ट आएगा दोस्तों। इस तरह से हम इसके छील के निकाल के और इसे इस तरह से कट कर लेंगे क्यूब्स में। आप चाहें तो इसे लंबा लंबा भी कट कर सकते हैं दोस्तों। इस तरह से हम कट करने के बाद इसे जार में पीसेंगे। उससे पहले मैं यहाँ पे कुछ सामान डाल रही हूँ इसमें, वो आप देखिएगा। यहाँ पे मैंने दो कटोरी दूध लिया है। दूध बिल्कुल रूम टेम्परेचर का होना चाहिए दोस्तों। दूध ना ज़्यादा ठंडा होना चाहिए ना ज़्यादा गर्म होना चाहिए, क्योंकि वैसे भी हम इसे फ्रिज में रख देंगे। उसके मैंने यहाँ पे एक कटोरी शक्कर ली है। आप चाहें तो पीसी हुई शक्कर भी ले सकते हैं और मैंगो जितना ज़्यादा मीठा है या कम मीठा है उसके अकॉर्डिंग आप इसमें शक्कर ऐड कीजिएगा दोस्तों। यहाँ मैंने ये दो आम के अकॉर्डिंग शक्कर ले ली है। अब मैं यहाँ पे आधा ग्लास पानी डाल रही हूँ, जिससे कि आम की जो हीट होती है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी। इन सबको हम अच्छे से हैंड ब्लेंडर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोस्तों। आप चाहें तो मिक्सी में भी कर सकते हैं। पिछले ज़माने में तो मिक्सी और हैंड ब्लेंडर दोनों ही नहीं होते थे दोस्तों, वो अलग तरह से इस तरह से मिक्स करते थे। अभी अच्छे से ठंडा होने के लिए हम इसे फ्रिज में रख देंगे दो तीन घंटे के लिए। चलिए तब तक मैं यहाँ पे पूड़ी का लगा लेती हूँ डो। इस तरह से मैंने दो प्याज को छील लिया था और इसको रफली चॉप्ड कर लेंगे। दो आलू भी अच्छे से छील लिए थे और उसके बाद इसे भी रफली चॉप्ड कर लेंगे दोस्तों। यहाँ पे मैं ले रही हूँ मिर्ची बड़ी बड़ी काट ली है और अदरक के टुकड़े ले रहे हैं दोस्तों और लहसुन की गुलियाँ ले रहे हैं। थोड़ा सा पानी डाल के इन्हें दरदरा पीस लेंगे। ये जो रेसिपी है पूड़ी की दोस्तों, ये आपको बहुत पसंद आने वाली है क्योंकि ये बहुत ही यूनिक रेसिपी है। मसाला पूड़ी जो आप बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं। आमरस के साथ तो इसे जरूर खाइएगा और सूखी आलू टमाटर की जो सब्जी बनती है उसके साथ भी ये बहुत ही बढ़िया लगेगी। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे मैंने यहाँ पे जीरा लिया है भुना हुआ।
एक चम्मच अजवाइन लिए, उसे भी इस तरह से हाथों से क्रश कर लेंगे ताकि खुशबू बहुत ही बढ़िया आने वाली है दोस्तों। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ मेन इंग्रेडिएंट सूजी, ये मैंने एक कप ली है और इसमें डालेंगे अब हम आटा। ये आटा भी मैंने एक से डेढ़ कप लिया है दोस्तों, एक कप मैंने अभी डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने बाद में ऐड किया था। अब हम इसमें थोड़े से बेसिक से मसाले डालेंगे दोस्तों, जैसे कि हल्दी पाउडर लिया है एक चम्मच, डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पे नमक लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। एक चम्मच ही मैंने यहाँ पे सूखा धनिया पाउडर लिया है और डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर ले लिया है दोस्तों। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि हम मसाला पूड़ी बना रहे हैं तो मसाला अच्छा ही होना चाहिए दोस्तों। थोड़ा सा चटकारेदार बनेगा तो पूड़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और ऊपर से आप धनिया डालना बिल्कुल भी ना भूलें क्योंकि धनिया का टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आएगा। अब हमें इसका सॉफ्ट डो लगा लेना है दोस्तों। इसमें बिल्कुल भी पानी ज़्यादा ऐड मत कीजिएगा वरना ये बिल्कुल ढीला हो जाएगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा। वैसे भी ये लिक्विड फॉर्म में था मसाला, इसीलिए हम इसे सूखी तरीके से ही इस तरह से गूंथ लेंगे। अगर थोड़ी सी पानी की नीड होगी तो हम लास्ट में बिल्कुल थोड़ा ही डालेंगे दोस्तों। ये ऐसे ही अच्छे से आटा लग जाएगा, ये देख सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे एक चम्मच घी लिया है, उसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक सॉफ्ट डो हमारा रेडी हो जाएगा। इसे पंद्रह से बीस मिनट पे मैंने रेस्ट पे रखा था दोस्तों, ताकि अच्छे से रेस्ट पे आ जाए और आटा अच्छे से स्मूथ हो जाए। ये देखिए इस तरह से आप एक बार और इस तरह से गूंथ लीजिएगा इसे। अब हम इसे सूती कपड़े से ढक देंगे फ्रेंड्स। देख सकते हैं आप कितना स्मूथ बैटर हो चुका है। आधा घंटा आप इसे रेस्ट पे रख दीजिएगा दोस्तों। आधा घंटा हो चुका है। अब अब इस तरह से इसके छोटे छोटे से पेड़े काट लीजिए दोस्तों और राउंड राउंड करके इसे सॉफ्ट कर लीजिए। अब हम इसे छोटा छोटा पूड़ी साइज में बेल लेंगे इस तरह से। ये काफ़ी झटपट से तैयार हो जाती है। पंद्रह बीस मिनट वाली रेसिपी है दोस्तों। पंद्रह मिनट में आपका आमरस और पूड़ी दोनों तैयार हो जाएगी और मज़े से आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। समर रेसिपी है ये, बिल्कुल समर में बहुत अच्छी लगती है दोस्तों। गर्मियों में ठंडा ठंडा कुछ मिल जाए और उसके साथ चटकारेदार पूड़ी मिल जाए तो खाने का मज़ा ही कुछ और है। ये पूड़ी आप चाय के साथ भी खा सकते हैं क्योंकि मसाला पूड़ी है दोस्तों, ये बिल्कुल भी प्लेन पूड़ी नहीं है। इस तरह से मैंने सारी पूड़ियों को अच्छे से बेल लिया था। तेल गर्म हो चुका है। अब हम इस तरह से निकाल लेंगे पूड़ी को दोनों साइड पे पलट के। देख सकते हैं आप कितना कलर अच्छा आया है इसका, बहुत ही बढ़िया कलर आया है। टेस्ट और टेक्सचर बहुत ही अच्छा आया है दोस्तों। बिल्कुल हमारी पूड़ी फुली फुली तैयार हो चुकी है। गर्मा गर्म आप इसे सर्व कीजिए ठंडे ठंडे आमरस के साथ। तो चलिए अब हम सर्व कर लेते हैं पूड़ी को। इस तरह से आप सारी पूड़ी तेल में निकाल लीजिएगा दोस्तों। ये पूड़ी बहुत ही ज़बरदस्त लगती है और आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं।
ये रेसिपी आप जिसे भी खिलाएंगे दोस्तों वो आपके भर भर के तारीफ़ करेगा, क्योंकि ये रेसिपी सभी को बहुत पसंद आने वाली है। तो आप इसे मेहमानों के साथ भी शेयर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर कीजिएगा। और वीडियो आपको कैसी लगती है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। आपके कमेंट काफ़ी ज़्यादा वैल्यूबल रहते हैं मेरे लिए। तो ये रेसिपी तो मैंने बना ली है, अब आपका नंबर है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। यहाँ मैंने ठंडा ठंडा आमरस को इस तरह से सर्व कर लिया था गरम गरम पूड़ी के साथ, बिल्कुल फुली फुली पूड़ी निकली है दोस्तों हमारी। उसके बाद हम गार्निशिंग के लिए यहाँ पे पिस्ता ले सकते हैं। पिस्ता मैंने यहाँ पे डेकोरेट किया है, आप चाहें तो आपको बादाम ज़्यादा पसंद है या कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें आप ऐड कर सकते हैं। ऊपर से मैंने मैंगो के टुकड़े, मैंगो चंक्स इसमें ऐड किए हैं दोस्तों, जिससे कि जब हम खाएं तो मैंगो मुंह में आता है तो बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है दोस्तों। ये रेसिपी झटपट से तैयार हो गई है, बिल्कुल भी ज़्यादा समय नहीं लगा है दोस्तों। तो आप इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा और इसको गर्मा गर्म इसे सर्व कीजिएगा, गर्मा गर्म ही इसे पूड़ी को खाइएगा। आप इसे चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं और वैसे आलू की सब्जी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं दोस्तों। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching my video friends, enjoy.